सर्दियों में जादतर लोगों की समस्या बालों से लेकर सकिन से चुड़ी होती है ऐसे में महंगे मॉस्ट्राइजर बालों में तेल से भी अगर ये समस्या स्थाई रूप से खतम नहीं हो रही तो एक बार लाइफटाइल में नारियल का तेल ज़रूर शामिल कर ले क्योंकि ये बालों से लेकर तवचा पर गहरा असर छोड़ती है और साथ ही कुस दिनों में फर्क भी नजर आने लगता है नहाने के बाद अगर आपको मॉस्ट्राइजर लगाने की आदत हैं तो एक बार नारियल का तेल प्राइ करे रोजाना कुस दिनों तक इसका स्तमाल करने से सर्दियों में ये नमी बनाए रखने में मदद करता है वैसे आप चाहें तो रोजाना नहाने से पहले पूरे शरीर पर नारियल का तेल लगा ले आदे गंडे बाद नहाने से नारियल की तेल की पड़ तो शरीर से निकल जाती है लिकिन तुचा नर्म और मुलायम बनी रहती है सर्दियों में तुचा को रूखे पन से बचाने का ये सबसे यूसफूल तरीका है साथे से इसकिन भी चिप चिपी नहीं होती शरीर में अगर किसी भी आंग पर इचिंग या इंफेक्शन हुआ है तो नारियल की तेल में कपूर मिलाकर उसे बातरूम में रखे रोजाना नहाने के बाद उस जगापन नारियल का तेल लगाए इससे आपको परिश्वानी से निजाद मिलेगा फिलाल इस वीडियो में इतना ही ऐसी ही तमाम जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले